जैनगर लाइव में आपका स्वागत है मधुबनी जिले के फुलप्रास अनुमंडल के नेशनल हाईवे पर आज सुबह एक तेज रफ्तार बस ने पंचायत भवन के सामने खड़ी बस में पीछे से ठोकर मार दी मिली जानकारी के अनुसार चालक तथा खलासी ने घटनास्थल पर ही दम तोर दिया तककर की जोड़ार आवाज सुनते ही लोग वहां पर इकट्था हो गया लोगों के द्वारा ततकाल सुचना थाना फुलप्रास को दी गई फुलप्रास थाना प्रभारी कीरते कुमार अपने दल बल के साथ खटनास्थल पर पहुँच गए पहुचने के बाद पुलिस टेड बॉडी को पुलिस अपने कबजे में ले ली है अथा थाना प्रभारी ने बताया दो व्यक्ती की हालत गंभीर देखते हुए बहतर इलाज के लिए डिम्सीच दर्भंगा रैफा किया गया है जबकि दोनों बसों को पुलिस अपने कबजे में लेकर थाना परिसर फुलप्रास लेकर आई प्राप्त जानकारी के अनुसार खड़ी बस जोगी आसाम से आ रहा था जबकि तेज रफ्तार बस मुजफरपुर के तरफ से आ रहा था इस घटना की पुष्टी थाना प्रभारी फुलप्रास कीरती कुमार ने की हाँ जाए जएगा जए रहना थाना की तरफ इसका अरें जाएगा जएगा सब्सक्राइब कर दो झाल जो जो कर सकता है